नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे ढाला का english meaning क्या होता है। ढाला का english meaning होता है मोल्डेड, शेप, कास्ट और मोल्ड। इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। Example, the government has created a new mould of the scheme. उदाहरण, सरकार ने योजना की नई ढाला बनाई है। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए नियम का english meaning क्या होता है। Thank you.